जय श्री राम। नमस्कार। मैं Kaushik Mehta, विश्व हिंदू परिषद गुजरात का पूर्व कार्याध्यक्ष हूँ। अभी ऑस्ट्रेलिया में हूँ। बहुत खुशी की बात है कि हमारे पूर्वजों ने मंदिर टूटते हुए देखे थे, लेकिन हम सब अब भाग्यशाली हैं कि आज बहुत बड़ा मंदिर, वो भी श्री राम का, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान की, भगवान श्री राम का भव्य मंदिर, सिर्फ मंदिर नहीं जन्मभूमि मंदिर बन रहा है। इसलिए हम हमारी चर्म चक्षु से ये सब देख रहे हैं, हम भाग्यशाली हैं। उन्नीस सौ चौरासी में जब धर्म संसद दिल्ली में हुई, तब से इस आंदोलन से मैं जुड़ा हुआ हूँ। गुजरात में सभी karsevakों के साथ मैं भी कार सेवा में गया था। आज बहुत आनंद हो रहा है कि हम हमारे पूर्वज पिछले 500 साल से राम जन्मभूमि मुक्ति के लिए, भव्य मंदिर निर्माण के लिए जो संघर्ष कर रहे थे, वो सफल हो रहा है और विजय प्राप्त हो रहा है। भगवान श्री राम हमारे आराध्य देव है, इतना ही नहीं, हम कह सकते हैं कि भारत ही राम है, राम ही भारत है। ये ठीक है। पूरा आंदोलन का नेतृत्व पिछले 35-40 साल से विश्व हिंदू परिषद ने लिया, लेकिन राम भारत है और भारत राम है, ये कई बार सत्य हो चुका है। जब रामानंद सागर ने 87 में, 88 में जब रामायण सीरियल शुरू की तो हिंदुस्तान में 63 करोड़ लोग ने इस सीरियल को देखा था। कोरोना काल में फिर से ये सीरियल आई तो 74 करोड़ लोगों ने उनसे देखा। ये बताता है कि राम ही भारत है, भारत ही राम है। इतना ही नहीं, किसी भी पार्टी का कोई भी प्रमुख हो, मुखिया हो, वो लगातार यही कहता है, राम को माने या ना माने, फिर भी वो कहता है कि हम राम राज्य लाएंगे, यानी भारत ही राम है, राम ही भारत है। मैं गुजरात से जुड़ा हुआ हूँ। गुजरात में 18,000 गांव थे, गांव हैं। इस गांव में से 12,000 गांव में रामशिला का पूजन हुआ था। करीबन 60,000 से ज्यादा karsevak अलग-अलग समय पर वहीं गए हैं।
गुजरात के कई लोगों ने, कई साधु संतों ने इस आंदोलन का नेतृत्व किया। मैं जानता हूँ कि आज पूरा देश राममय हुआ है और विश्व में भी राममय, राम की लहर चल रही है। जब कार सेवा मुलायम सिंह जी के समय में हुई तब मैं अयोध्या में था। गुप्त रास्ते से, खेतों में से, गांवों में से, छोटी छोटी गलियों में से हम अयोध्या की ओर बढ़ रहे थे। तब न जान न पहचान, छोटे छोटे कस्बों में, छोटी छोटी झोंपड़ियों में हमारा भव्य स्वागत होता था, खाना पीना होता था, हमको सुरक्षा भी दी जाती थी। और इतना बड़ा आंदोलन उस वक्त लगता था कि मंदिर बनेगा कि नहीं बनेगा। जब मुलायम सिंह जी ने कहा था कि परिंदा पर भी नहीं मार सकता, तो 30 नवंबर 30 अक्टूबर के दिन जब समय हुआ था 9 बजे का सुबह में, लगता था karsevak कहाँ से आएंगे, लेकिन 9 बजे आदरणीय अशोक जी, जिन्होंने पूरा आंदोलन का नेतृत्व किया, वो अशोक जी प्रकट हुए। इतना ही नहीं, वो प्रकट होते हुए भी लाखों karsevak अयोध्या में चल पड़े और पहली कार सेवा सफल हो गई। हाँ, उस कार सेवा के समय कई karsevकों ने बलिदान दिए। राम कोठारी, शरद कोठारी ने भी बलिदान दिया। इसके साथ नामी अनामी कई karsevak पुलिस की गोली के शिकार हुए, अपना बलिदान दिया, भगवा लहराया और उसके फलस्वरूप आज हम भव्य राम मंदिर का निर्माण देखने जा रहे हैं। विश्व हिंदू परिषद के साथ साथ गुजरात के 2000 से भी ज्यादा संतों ने राम जन्मभूमि आंदोलन के साथ अपना संघर्ष किया है, मुक्ति आंदोलन में हिस्सा लिया है। आज कई लोग कहते हैं कि भारत में इतने राम मंदिर हैं। मैं कहना चाहता हूं राम मंदिर भारत में लाखों की संख्या में है। इतना ही नहीं, 22 जनवरी जब प्राण प्रतिष्ठा होगी तो 5 लाख से भी ज्यादा राम मंदिर में भव्य उत्सव भी मनाया जाएगा। लेकिन ये जो मंदिर अयोध्या में बन रहा है वो राम मंदिर सिर्फ नहीं है।
ये जन्मभूमि मंदिर है जहां रामलला का जन्म हुआ था और जन्मभूमि मंदिर विश्व में एक ही हो सकता है। इससे स्वाभिमान हमारा बढ़ता है। दुनिया में कोई ऐसा आंदोलन नहीं जो 500 साल तक चला हो और सफलता की ओर आगे बढ़ गया हो। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का मंदिर इसलिए ही बनाना है कि पूरे विश्व को उन्होंने एक संदेश दिया था। जब रावण वध किया, विजय हुआ, सोने की लंका चर्म चक्षु के सामने थी, उस वक्त लक्ष्मण जी शायद लालायित हो गए कि ये लंका कितनी अद्भुत है। तो भगवान श्री राम ने लक्ष्मण को कहा, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। ये लक्ष्मण, ये सोने की लंका जो है मुझे पसंद इसलिए नहीं है कि वहां मेरी जन्मभूमि नहीं है, मेरी माँ कौशल्या भी नहीं है। अपि स्वर्णमयी लंका न रोचते लक्ष्मण, हे लक्ष्मण, इसलिए मुझे ये लंका पसंद नहीं है। और जननी जन्मभूमि ऐसा बड़ा संदेश जन्मभूमि का और जननी का देने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम राम पूरे विश्व के लिए जननी और जन्मभूमि का गौरव प्रतीक बन गए हैं। इसलिए ये मंदिर बन रहा है। हर पूनम के दिन भोग लगाने के लिए मंदिर नहीं है, भारत की अस्मिता का मंदिर है, भारत का स्वाभिमान का मंदिर है। इस बार भी गुजरात से कई चीजें अयोध्या जा रही है मंदिर को अर्पण करने के लिए। गुजरात से जो मंदिर का शिखर का ध्वज पोल बनना है, वो पोल भी गुजरात से जा रहा है। 108 फुट लंबी धूपसली गुजरात से गई है। मंदिर में हर आरती के समय बजने वाला ढोल 350 किलो का कॉपर का ये ढोल भी गुजरात से जा रहा है। जिस बाण से रावण का वध हुआ वो अग्नि बाण शक्तिपीठ अंबाजी से जा रहा है। गुजरात के जो बड़े बड़े संप्रदाय हैं, स्वामीनारायण संप्रदाय, जलाराम संप्रदाय, इनसे 5 दिन तक रोजाना 1 लाख karsevak, 1 लाख राम भक्तों को, दर्शनार्थियों को भोजन देने की सुविधा भी गुजरात से हो रही है। इतना ही नहीं, बड़ौदा से ग्यारह सौ किलो की बड़ी दीप दीवी वो भी गुजरात से जा रही है। काफी मात्रा में धनराशि भी गुजरात से गई है, जा रही है। मैं आप सबको गुजरात की ओर से भी बधाई देता हूँ और भगवान श्री मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का भी कृपा हमारे सब पर है ऐसा मानता हूँ, क्योंकि हम सब अपने चर्म चक्षु से आगामी 22 जनवरी को भगवान श्री राम का जन्मभूमि मंदिर फिर से ही विश्व के पट पर भव्यता से निर्माण होने जा रहा है। आप सबको जय श्री राम, नमस्कार।